Hello everyone, welcome to your channel. Today will be discuss about nervous system. और Nervous system का ये कह सकते हैं कि अनदर lecture है। इसके पहले हमने दो तीन lecture जो है फिनिश कर चुके हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और आज इस lecture में हमने peripheral nervous system के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन देने के लिए प्रेजेंट हुआ हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखेंगे कि peripheral nervous system क्या होता है, ठीक है ना, क्या क्या इसमें कौन कौन सी नर्व की सप्लाई होती है, ठीक ना, और उनका क्या कार्य होता है, इन सभी के बारे में डिटेल्स जानकारी लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले यहाँ पर ये समझ लेते हैं कि Nervous system को दो डिवीजन में बताया गया है, एक Central nervous system होता है और एक peripheral nervous system. Central nervous system के अंतर्गत Brain और spinal cord आता है, इसके बारे में हमने पूरी जानकारी ले चुके हैं, ठीक है। Peripheral nervous system के अंतर्गत autonomic nervous system आता है और somatic nervous system आता है, ठीक है। फिर फर्दर ऑटोमेटिक Nervous system को यहाँ पर सिंपैथेटिक डिवीजन में भी बताया गया है और पैरासिम्पैथेटिक डिवीजन में भी बताया गया है, ठीक है। तो ये चार्ट को जरूर अपने माइंड में आप रखिए, क्लियर। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर peripheral nervous system के बारे में, ठीक है। एक्चुअल में यहाँ पर ये सिस्टम जो होता है, ठीक है, तो ये cranial nerve, ठीक है ना, जो कि Brain से एराइजेस होती है, और साथ में स्पाइनल नर्व जो कि स्पाइनल नर्व से, spinal cord से ये एराइजेस होती है, ठीक है। तो ये जो peripheral nervous system होता है यही दोनों चीज से मिलकर के बना होता है, ठीक है, एक cranial nerve और एक स्पाइनल नर्व, क्लियर। तो यहाँ पर जो peripheral nervous system है, तो जब ये दो फॉर्म में एराइजेस हुआ है, इसको दो फॉर्म में बताया भी गया है, टू पार्ट्स में, एक सोमैटिक के रूप में बताया गया है और एक ऑटोनोमिक के रूप में बताया गया। तो सोमैटिक उस सिस्टम को बोलेंगे जो कि हमारे बॉडी को क्या कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है, ठीक है। मतलब कि somatic nervous system वो सिस्टम होता है जो हमारे विल से ही कंट्रोल हो रहा है, मतलब हमारे इच्छा के अकॉर्डिंग ही कंट्रोल हो रहा है, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलेंगे, somatic nervous system. जैसे अगर हम अपना हैंड को अपर उठा रही हैं, ठीक ना, या को, कोई इंस्ट्रूमेंट उठा रही हैं, कोई भी मटेरियल अगर उठा रही हैं, तो उसको आप कंट्रोल कर रही हैं, कि ऊपर अपना हैंड उठा करके रख रहे हैं तो उसको क्या कर रही हैं आप, कंट्रोल करके रख रहे हैं। जो अपने will power से कंट्रोल किया जाता है उसी को बोला जाता है somatic nervous system, ठीक है। और इसके अंतर्गत एग्जांपल बताया गया है कि nerve supply the skeletal muscles, मतलब स्केलेटल मसल्स में जो नर्व की सप्लाई हो रही है वो, ठीक ना, और ये रिस्पॉन्सिबल होता है muscular activities and movement of the bodies, ठीक है। मतलब हमारे बॉडी के जो मूवमेंट हो रहे हैं और मस्कुलर की एक्टिविटीज हो रही हैं उसके द्वारा इसका रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है।
autonomic nervous system जो होता है तो ये जस्ट इसके अपोजिट है, मतलब उसमें आप विल के द्वारा कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन इसमें आप विल के द्वारा कंट्रोल नहीं कर पाएँगे, अपनी इच्छा के अनुसार इसको कंट्रोल नहीं कर पाएँगे। ये जो कंट्रोल हो रहा है कह सकते हैं कि ऑटोमेटिकली तरीके से हो रहा है, ठीक है। इसके अंतर्गत जो होता है तो विसरल और वेजिटेटिव फंक्शन को रेगुलेट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अदरवाइज इसको हम वेजिटेटिव या कि इनवॉलेंट्री Nervous system भी कहते हैं। कभी कभार क्वेश्चन पूछ देगा कि इनवॉलेंट्री Nervous system किसको कहती हैं, तो अपने माइंड में हमेशा रखिएगा कि autonomic nervous system को हम इनवॉलेंट्री Nervous system भी कहते हैं या कि वेजिटेटिव। क्लियर। अब इसको भी फर्दर टू पार्ट्स में कैटेगराइज करके बताया गया है। एक होता है सिंपैथेटिक Nervous system, सेकंड होता है पैरासिम्पैथेटिक Nervous system, ठीक है। आगे समझिए यहाँ पर cranial nerve. अभी जो हमने बताया आपको कि ये cranial nerve और स्पाइनल नर्व दो चीज के एराइजेस है, लेकिन हम प्रीवियस lecture में स्पाइनल नर्व के बारे में जानकारी ले चुके हैं, ठीक है ना, न्यूरॉन्स में। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि cranial nerve कैसी होती है, ठीक ना, कितने इसके पेयर में प्रेजेंट होती है और एक्चुअल में इसका फंक्शन क्या होता है। तो आप यहाँ पर देखिए, ये जो हम रेड कलर से हाईलाइट किए हैं इसको जरूर अपने माइंड में आप रखिएगा कि जो cranial nerve होती है ये ट्वेल्व पेयर्स मिलकर के बनी होती है, ठीक ना, हमेशा याद रखिएगा ट्वेल्व पेयर। जबकि स्पाइनल नर्व जो होती है वो थर्टी वन पेयर्स मिलकर के बनी होती है। नंबर में देखा जाए तो बारह दूना चौबीस, ठीक है ना, तो ये नंबर में आपको चौबीस नजर आएँगे। लेकिन यहाँ पर ये देखेंगे कि जो कि ये Brain को क्या कर रही है, बॉडी के डिफरेंट पार्ट को कनेक्ट करने का काम करती है, ठीक ना। जो cranial nerve होती है बॉडी के डिफरेंट पार्ट को कनेक्ट करती है। क्लियर। आप ये Brain देखिए और Brain में आप कलर में देख रहे होंगे, नजर डाल रहे होंगे कि इसमें कौन सी नर्व कहाँ पर सप्लाई है, ठीक ना। सबसे पहले यहाँ पर हम ये देखेंगे कि ऑल्फैक्टरी नर्व, ऑल्फैक्टरी नर्व जो ये येलो कलर का नजर आ रहा है यहाँ पर सिचुएटेड है, ठीक है ना। और एक चीज आपको क्लियर कर दें यहाँ पर, जो ये रोमन में नंबर दिया गया है ना, तो इसी रोमन में इसको याद करना पड़ता है, ठीक ना, हमेशा अपने माइंड में रखिएगा क्योंकि इसको रोमन संख्या में ही इसको रिप्रेजेंट करके रखा गया है। क्लियर। सेकंड होती है ऑप्टिक नर्व, ठीक ना, अभी इनका सबका फंक्शन वगैरह हर चीज समझेंगे। क्लियर। ऑप्टिक नर्व होती है, ओकुलोमोटर नर्व्स होती है, फोर जो होती है ट्रोक्लियर नर्व होती है, ठीक है, फाइव जो होती है ट्राइजेमिनल नर्व होती है, सिक्स जो होती है एब्ड्यूसेंस नर्व होती है, सेवन फेशियल नर्व होती है, वेस्टिबुलोकोक्लियर नर्व्स, नाइन जो होती है एट नंबर की है, ठीक ना। नाइन जो होती है ग्लोसोफेरेंजियल नर्व, और टेन जो होती है वेगस नर्व होती है, जो सबसे बड़ी नर्व बताया जाता है, ठीक है। और इलेवन जो होती है एसेसरी नर्व होती है, और ट्वेल्व जो होती है, ठीक है, तो हाइपोग्लोसल नर्व होती है। और ये सभी जो नर्व होती हैं तो इनका अपना ही अलग-अलग तरीके से फंक्शन है, ठीक है। आप इस ब्रेन में भी देख सकते हैं कि कौन सी नर्व कहाँ पर ये सिचुएटेड है, क्लियर। अब यहाँ पर हम ये समझ लेते हैं कि कौन से नर्व का क्या फंक्शन है। पहले हम यहाँ पर थोड़ी सी मोटा मोटा देख लेते हैं, इसके बाद डिटेल्स में आएंगे, क्लियर। तो आप यहाँ पर देखिए जो ऑल्फैक्टरी नर्व होती है, ठीक है ना, तो ये क्या कर रही है, इसका काम स्मेल का, मतलब कि ये सूंघने का काम करती है, ठीक ना। मतलब कि ये जो फैक्ट्री नर्व जो होती है तो स्मेल देने का काम करती है, इसके लिए मतलब कि ये रिस्पॉन्सिबल होती है। तो आप देखे होंगे, एक आपको स्टोरी बता रही हैं कि जब आप कोविड की सिचुएशन आई थी, ठीक है ना, तो उस टाइम पे देखे थे कि स्मेल वगैरह जो होता है, टंग का स्वाद वगैरह काफ़ी जो होता है चेंजेस हो जाता था और काम करना ही बंद कर देता था, जिसको कोविड की कंडीशन थी, ठीक ना। तो उस टाइम पे क्या होता था कि जो ऑल्फैक्टरी नर्व थी वहां पर ये डैमेज हो जाती थी उसमें, ठीक है ना, कहीं ना कहीं ब्रेसेस वगैरह आ जाते जिसके कारण ये, ये रिस्पॉन्स नहीं होती थी। नेक्स्ट है यहाँ पर ऑप्टिक नर्व। ऑप्टिक नर्व जो होती है, नाम से पता चल रहा है, विजन का काम करती है, ठीक है ना। ऑक्यूलोमोटर नर्व जो होती है ये आई मूवमेंट और प्यूपिल रिफ्लेक्स का काम करती है, ठीक है। ये आप याद रखिएगा हर एक नर्व का फंक्शन, क्योंकि अभी जो group5 का एग्जाम हुआ है, ठीक है ना, रिसेंटली 2023 में, उसमें यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा गया था, ठीक है। तो ये चीज आपको बता रहे हैं। ट्रोकियल नर्व जो होती है आई मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। एब्डुसेंस जो होती है भी आई मूवमेंट्स के लिए होती है। वेस्टिबुलर जो होती है ये हियरिंग और बैलेंस बनाने का काम करती है। वेगस नर्व जो सबसे बड़ी नर्व होती है ये मूवमेंट, सेंसेशन और एब्डोमिनल आर्गन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। हाइपोग्लोसल नर्व जो होती है ये टंग के लिए होती है, ठीक ना, टंग का मूवमेंट वगैरह के लिए। नेक्स्ट है ट्राइजेमिनल नर्व। ट्राइजेमिनल नर्व जो होती है फेस के सेंसेशन और चिविंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, जैसे आप कोई चबा रही हैं उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है ना। फेशियल नर्व जो होती है फेस और टेस्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। ग्लोसोफेरेंजियल जो होती है ये थ्रोट सेंसेशन, टेस्ट और, अ, स्लोलिंग के लिए होती है। एसेसरी जो होती है ये नेक मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, इसको आप जरूर याद रखिएगा। चलिए अब इनका डिटेल समझ लेते हैं, ठीक ना। पहले हम समझेंगे ऑल्फैक्टरी नर्व, वही जो अभी हमने explain किया कि ऑल्फैक्टरी नर्व जो होती है सेंसेशन को टंग से ब्रेन तक ले जाने का काम करती है। मतलब कि आपके ब्रेन में, टंग में किसी प्रकार का सेंसेशन हो रहा है, खट्टा मीठा बिटर वगैरह, तो ये ब्रेन तक ले जाने का काम करेगी, ठीक है, मैसेज का काम करेगी। ऑप्टिक नर्व जो होती है ये विजन की सेंसरी इंफॉर्मेशन को रेटिना से ब्रेन तक ले जाती है, मतलब कि रेटिना में आपको जो इंफॉर्मेशन आई है तो ये ब्रेन तक भेजने का काम करती है, ठीक है।
ऑक्यूलोमोटर नर्व जो होती है ये आई वॉल मूवमेंट और प्यूपिल के साइज को एडजस्ट करने का काम करती है, ठीक है ना। ट्रोकियल नर्व जो होती है ये आई वॉल के मूवमेंट को का काम करती है, ठीक है। ट्राइजेमिनल नर्व जो होती है ये थ्री डिवीजन के रूप में काम करती है, ठीक है। थ्री डिवीजन के रूप में कैसे कि फर्स्ट यहाँ पर ऑप्थेल्मिक डिवीजन, ऑप्थेल्मिक डिवीजन का मतलब है कि send sensory information from the face, forehead, scalp, upper eyelid, ठीक ना। मतलब कि फेस, फोरहेड, स्कैल्प और अपर आईलिड, इन सभी से इंफॉर्मेशन को भेजने का काम करती है, ठीक ना, जिसके कारण ऑप्थेल्मिक फंक्शन परफॉर्मेंस होता है, ठीक है। ट्राइजेमिनल जो डिवीजन होती है ये send sensory information from the cheek, upper lip and nasal cavity, मतलब कि चीक, अपर लिप और नेजल कैविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन सी होती है, मैक्सिलरी डिवीजन वाली, ठीक ना। मैंडिबुलर जो होती है the send information from the ears, lower lip, ear regulation of the jaw movement, ये सभी के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल हो रही है, मैंडिबुलर, ठीक ना, ठीक ना, क्योंकि मैंडिबुलर बोन्स भी होती है वो इसी के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो ये आप जरूर इसके बारे में डिफिनीशन याद रखिए क्योंकि डिफिनीशन से ही क्वेश्चन आती हैं, क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पर है एब्डुसेंस नर्व, ये जो होती है कि movement of the eye wall associated with the lateral rectus muscles, ठीक ना, जो रेक्टस मसल्स होती है और साथ में आई वाल का है उसके लिए मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। फेशियल नर्व जो होती है, फेशियल नर्व एक्सप्रेशन की मसल्स को मूवमेंट करती है, मतलब कि आपके जो एक्सप्रेशन दे रहे हैं फेस का है, ठीक है, तो उसके मूवमेंट के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होती है, फेशियल नर्व होती है। कभी कभार ये फेशियल नर्व डैमेज हो जाती है जिसके कारण एक साइड के जो होता है मसल्स ही काम करना बंद कर देती है। फेशियल नर्व जो होती है टेस्ट पता लगाने का भी काम करती है, साथ में सलाइवरी ग्लैंड और लेक्रिमल ग्लैंड को सप्लाई देने का भी काम करती है, ठीक है। वेस्टिबुलोकोक्लियर जो नर्व होती है ये टू पार्ट्स में डिवाइड करके एक्सप्लेन किया गया है, इसमें मतलब कि दो पार्ट्स में ये बताई गई है। एक होती है यहाँ पर कोक्लियर पार्ट्स, सेकंड होती है वेस्टिबुलर पार्ट्स है। आप ये दोनों शब्द को कैसे याद करेंगे, क्योंकि इसी शब्द को जब आप याद कर लेंगे वेस्टिबुलो कोक्लियर, तो इसमें दोनों शब्द है, वेस्टिबुलर से हो जाएगा, वेस्टिबुलो से वेस्टिबुलर्स हो जाएगा, ठीक है ना, और कोक्लियर तो ऑलरेडी लिखा ही हुआ है, क्लियर। तो जो वेस्टिबुलर नर्व होती है यह हियरिंग के सेंसेशन का कार्य करती है, मतलब कि आप जो सुन रही हैं उसके लिए यह रिस्पॉन्सिबल होती है, जबकि वेस्टिबुलो जो होती है ये इक्विलिब्रियम और बैलेंस मेंटेन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, क्लियर। आपके बॉडी में जो कोई भी इक्विलिब्रियम हो रहा है, बैलेंस का मेंटेनेंस हो रहा है, तो ये यही नर्व रिस्पॉन्सिबल होती है।
नेक्स्ट है ग्लोसोफेरेंजियल नर्व। ग्लोसोफेरेंजियल नर्व जो होती है throat, sinus, inner ear, tongue से सेंसेशन को, इंफॉर्मेशन को ब्रेन तक ले जाती है, ठीक ना। ब्रेन तक ले जा करके ये इंफॉर्मेशन को जो होता है फिर उस तक लेकर के आती है। ये कौन सा काम कर रही है? ग्लोसोफेरेंजियल नर्व। यह नर्व थ्रोट की मसल्स को मूवमेंट करती है, ठीक ना। जो थ्रोट की नर्व होती है, सॉरी मसल्स होती है, उसके मूवमेंट के लिए ग्लोसोफेरेंजियल नर्व ही रिस्पॉन्सिबल होती है। क्लियर। नेक्स्ट है वेगस नर्व। यह नर्व जो होती है ईयर, थ्रोट, टंग से सेंसरी इंफॉर्मेशन को ब्रेन तक ले जाने का काम करती है, ठीक ना। और यह नर्व में प्रेजेंट सभी इनवॉलेंट्री मसल्स का मूवमेंट करती है। इनवॉलेंट्री मतलब कि अनैच्छिक क्रियाएं जो हो रही हैं, ठीक है। एसेसरी जो नर्व होती है यह ट्रेपिजियम, ठीक ना, ट्रेपिजियस और स्टर्नोक्लेडोमास्टोइड मसल्स, ठीक ना। ये दो मसल्स याद रखिए, कभी कभार पूछ देगा, ठीक ना, कि स्टर्नोक्लेडोमास्टोइड मसल्स का मूवमेंट कौन सी नर्व करवाती है, ठीक ना, या कि करने का रिस्पॉन्सिबल होती है। तो एसेसरी जो नर्व होती है वो होती है। हाइपोग्लोसल नर्व जो होती है ये टंग की मसल्स के मूवमेंट के लिए हेल्प होती है। क्लियर। तो ये सभी इसके लिए हमने इंफॉर्मेशन दिया। तो it was all about today lecture. ये यहाँ से फिनिश होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम autonomic nervous system को फिनिश करेंगे, देन इसके बाद ये Nervous system पूरा फिनिश हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए मिलते हैं न्यू लेक्चर के साथ में। Thank you so much.